मार्केट में इतने सारे सीरम्स आ चुके हैं कि दिमाग ही चकरा जाए। इसमें हाइलुरोनिक एसिड है, इसमें विटामिन सी है, इसमें नाइसिनामाइड है, इसमें सैलिसिलिक एसिड है, इसमें पता नहीं क्या है, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। मतलब कंफ्यूजन, कंफ्यूजन और एग्जैजरेटेड कंफ्यूजन। तो मैंने सोचा कि अपने परिवार के साथ आज एक winter skin care serum share किया जाए जो कि आपकी स्किन को ट्रांसफॉर्म कर सकता है। इस वेदर में अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं अपने मॉइस्चराइजर से पहले तो यकीन मानिए आपको बहुत ही ज़्यादा विजिबल चेंजेस अपनी स्किन पर दिखेंगे। वो जो ड्यूई से texture हम अपनी स्किन पर चाहते हैं वो आप अचीव कर सकते हैं और आपकी स्किन खिलखिला उठेगी। जी हाँ, पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि आप भी मैजिक विटनेस कर सकें और अपने लिए एग्जीक्यूट कर पाएँ। आइए जानते हैं what all needs to be done. So my beautiful people, जो सोवत है वो खोवत है, जो जागत है वो पावत है। जरा जल्दी से नीचे लिखकर बताओ कि इन पंक्तियों का मतलब क्या है। क्या मतलब है कि जो, अ, सोता है वो खो देता है? इसका क्या मतलब है? मतलब कि अगर हम सोते रहेंगे तो ब्रेकफास्ट नहीं मिलेगा, something of that sort? No. इसका मतलब है कि आपको हर वक्त विजिलेंट रहना है, हर वक्त अलर्ट रहना है। अभी रिसेंटली मुझे पता चला कि preity prerna के चैनल पर कुछ स्कैम चल रहा है, किसी ने टेलीग्राम ग्रुप बनाया हुआ है और वो आप लोगों को आकर कह रहा है कि आप विनर हैं और आप लोगों ने उन्हें समथिंग पे कर दिया। सबसे पहले तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ लिंक्स हैं preity prerna के ऑफिशियल हैंडल्स के। उसके अलावा मैं आपको कभी भी कभी भी किसी और प्लेटफॉर्म पर नहीं मिलूंगी, नंबर वन। नंबर टू, अगर आपने गिफ्ट जीता है तो आप कभी भी किसी को भी, not only this channel, आप कभी कुछ भी पे नहीं करेंगे। आप जीते हैं भाई, आपको प्राइज मिलने वाला है, तो please stay quite and calm. इतनी जल्दी जो आप करते हैं ना घाई में काम, वो आपको नहीं करना है। You have to be alert. मैं हमेशा आपको हर वीडियो में कहती हूँ, आप अपना ख्याल रख रहे हैं और ये ख्याल रखना नहीं है। You have to be really really vigilant. Please अपना ख्याल रखिए और बहुत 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 विजिलेंट रहिए। रहेंगे ना आप? नीचे प्रॉमिस करिए कि आप विजिलेंट रहेंगे और ऐसी किसी भी स्कैम में किसी भी तरह से पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। Block them immediately. स्वागत है आप सभी का चैनल पर। आशा करती हूँ अपना ख्याल रख रहे हैं और अपने आप को हर दिन एडुकेट कर रहे हैं। चैनल पर नए आए हैं तो नीचे लाल रंग का बटन है, उसे क्लिक कर दीजिए ताकि मेरे खूबसूरत से परिवार का आप भी हिस्सा बन सकें। आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ एक बहुत ही खूबसूरत सा, बहुत ही सिंपल, घर के इंग्रेडिएंट से प्रिपेयर होने वाला एक सीरम शेयर कर रही हूँ जिसका एप्लीकेशन हर स्किन टाइप कर सकता है। मैं आपको मॉडिफिकेशंस भी बताऊंगी कि अगर आपकी स्किन किसी पर्टिकुलर टाइप की है और आपको कुछ स्पेसिफिक प्रॉब्लम्स होती हैं तो आप क्या-क्या विकल्प चेंज कर सकते हैं। इसके लिए पूरी वीडियो को ध्यान से देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा कि किस इंग्रेडिएंट का क्या काम है और अकॉर्डिंगली इसको अपने लिए प्रिपेयर करना पड़ेगा। तो without further delay let's start what needs to be done.
To start with the preparation, सबसे पहले एक बोल में आपको लेना है अपना सबसे पहला मैजिकल इंग्रेडिएंट, जो कि है एक बड़ा चम्मच एलोवेरा जेल। यहाँ पर मैंने छोटे स्पून का इस्तेमाल किया है, इसीलिए दो बार में लिया है। आपके पास अगर नॉर्मल चम्मच आप ले रहे हैं तो एक बड़ा चम्मच एलोवेरा जेल बिल्कुल सफिशिएंट होगा। इसमें अगर आप एलोवेरा जेल के लिए कंफर्टेबल नहीं हैं तो आप फ्लैक्स सीड्स जेल का भी प्रिपरेशन कर सकते हैं। बहुत ही आसान है। आपको अलसी के बीज लेने हैं, इनको गर्म पानी में अच्छे से बॉईल करना है। कुछ समय पश्चात अप्रॉक्सीमेटली फाइव टू सेवन मिनट्स इसको आप इस छान लेंगे, ठंडा होने देंगे और आपका फ्लैक्स सीड्स जेल बनकर रेडी हो चुका है। आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसके लिए आप कंफर्टेबल हैं वो आप ले सकते हैं। हमारा बेस जेल बेस्ड होने वाला है, इसीलिए हमने यहाँ पर या तो एलोवेरा या फ्लैक्स सीड्स जेल लेना है। सेकेंड मैजिकल इंग्रेडिएंट जिसका इस्तेमाल यहाँ पर आपको करना है वो है वन टेबलस्पून ऑफ ग्लिसरीन। आप हल्का ऊपर नीचे कर सकते हैं रेशियो, बिल्कुल भी परेशानी नहीं है। अगर आपको लगता है कि नहीं, ग्लिसरीन से थोड़ा चिपचिपा हो सकता है, वैसे नहीं होगा, तो आप इसकी क्वांटिटी कम भी कर सकते हैं। इफ़ यू आर समबडी जो कि ग्लिसरीन से काफ़ी कंफर्टेबल रहते हैं और आपको पता है कि वो हाइलुरोनिक एसिड की फैमिली को बिलोंग करता है और आपको बहुत ज़्यादा खूबसूरत सपलनेस दे सकता है, तो आप इसको थोड़ा सा बढ़ा भी सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। तीसरा इंग्रेडिएंट जो यहाँ पर आपको इस्तेमाल करना है वो है दो बड़े चम्मच रोज़ वाटर यानी कि गुलाब जल। हम आगे और भी इंट्रोड्यूस करेंगे क्योंकि ये सीरम की कंसिस्टेंसी तक हमें ले जाना है। अगर आपका एलोवेरा जेल बहुत थिक है जैसे कि मेरा यहाँ पर है, तो आगे चलकर आपको दो से तीन चम्मच और इसमें you know introduce करने पड़ेंगे। लेकिन अगर आपका एलोवेरा जेल ऑलरेडी काफ़ी तरल है तो आप यहाँ पर रोज़ वाटर की क्वांटिटी को काफ़ी कम भी कर सकते हैं। रोज़ वाटर यहाँ पर इंट्रोड्यूस हो रहा है एज अ डिस्टिल्ड वाटर, जो इसकी कंसिस्टेंसी को सीरम तक लेकर आएगा। समझ में आया? तो कोई रूल नहीं है, you can absolutely play with the ratio. तो यहाँ पर मैंने पहले दो चम्मच गुलाब जल लिया, अच्छे से इसको स्टर किया। ऑल्सो अगर आप चम्मच का इस्तेमाल कर रहे हैं स्टर करने के लिए, जैसा कि मैंने किया, तो काफ़ी देर लगती है स्टर करने में, इसीलिए पेशेंटली इसको स्टर कीजिए। अगर आपके पास विस्कर है या फोर्क से आप कर रहे हैं तो थोड़ा जल्दी हो जाएगा कंपैरेटिवली, लेकिन फिर भी बहुत अच्छे से आपको विस्क करना पड़ेगा ताकि सारी चीज़ें एक साथ हो जाएं। जब आप इसको अच्छे से कर ले, मैंने इसमें दो तीन चम्मच और गुलाब जल ऐड किया था, तब मुझे ये कंसिस्टेंसी अचीव हुई। और उसके बाद आपको लास्ट इंग्रेडिएंट लेना है, the fourth one, which is your jojoba essential oil. देखिए होहोबा के अंदर इतनी सारी खूबसूरत प्रॉपर्टीज होती है ना, मतलब आपके बालों के लिए, आपकी स्किन के लिए specifically it can do wonders. आपकी स्किन टाइप कुछ भी हो, आप होहोबा ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपकी एक्ने प्रोन स्किन है तो आप रोज हिप एसेंशियल ऑयल का इस्तेमाल कीजिए और आपको दिखेगा कि कुछ ही एप्लीकेशन में आपके जो एक्नेज आते हैं, बहुत ज़्यादा ब्रेकआउट्स हो जाते हैं, वो टेम हो रहे हैं, वो ज़्यादा रेगुलेटेड हो रहे हैं।
अगर आपको लगता है कि आपकी कॉम्बिनेशन स्किन है और आपको ज़्यादा कुछ you know essentially use नहीं करना है, तो आप यहाँ पर आर्गन ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, विच इज़ जस्ट अमेजिंग। आपकी स्किन मतलब ग्लिसरीन को हेल्प करता है वो, और आपकी स्किन इतनी सपल हो जाती है ना, मतलब बाउंसियर हो जाती है लिटरली, तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो आई होप आपको क्लियर है। अगर बहुत ऑयली स्किन है तो rose hip essential oil, combination है तो आर्गन ऑयल, और अगर आपकी स्किन बहुत ड्राई है या आपको नहीं पता है क्या है, या आप कुछ भी रैंडमली ट्राई करना चाहते हैं, तो jojoba oil is the most safest option. मैंने यहाँ पर 8 से 10 ड्रॉप्स लिए हैं धीरे धीरे ऐड करके, और उसके बाद इसको बहुत अच्छे से स्टर किया है ताकि सारी चीज़ें एक जैसी हो जाएं, सीरम की कंसिस्टेंसी अचीव हो जाए, और उसके बाद आप इसको एक क्लीन बॉटल में स्टोर कर लेंगे। ये मेरा एक बैच बनकर रेडी हुआ है जो कि अप्रॉक्सीमेटली 1 से 2 हफ्ते चलेगा अगर मैं डेली इस्तेमाल करती हूँ। अगर आप कोई ऐसे जन हैं जो कि सिर्फ जब ऑफिस जाना है या बाहर जाना है तभी इस्तेमाल करना है, तो ये आपका कम से कम 1 महीना भी चल सकता है। जी हाँ, देखा आपने, एक एक चम्मच हमने इंग्रेडिएंट्स लिए हैं और इतना अमेजिंग बनकर रेडी हुआ है। ऑल्सो आप इसको बिल्कुल वेस्ट नहीं करेंगे। जब भी हम किसी कंटेनर में बनाते हैं और फिर शिफ्ट करते हैं तो कंटेनर में काफ़ी सारा रह जाता है, उसको आपको लेना है, अपने चेहरे पर अच्छे से डाब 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 करते हुए लगाना है। ये आपकी स्किन के अंदर चला जाएगा, आपकी स्किन इमीडिएटली इसको खा जाएगी। एंड उसके बाद जब आपको लगे कि आपकी स्किन वापस नॉर्मलाइज हो चुकी है, उसके बाद आप मॉइस्चराइजर लगाएंगे। समझ में आया? मैं कुछ आपकी क्वेरीज अभी क्लियर कर रही हूँ, but this is the preparation and application. अब बात करते हैं कुछ क्वेश्चंस की जो कि आपके दिमाग में डेफिनेटली आए होंगे ड्यूरिंग द प्रिपरेशन। क्या इसको हर स्किन टाइप अपने लिए ट्राई कर सकता है? देखिए, मैंने यहाँ पर होहोबा ऑयल का इस्तेमाल किया है जो कि बहुत वर्सेटाइल है और हर स्किन टाइप यूज़ कर सकता है। तो आप उसका इस्तेमाल उस वाले वेरिएंट का, मतलब जो मैंने ब्लेंड बनाया है, ये कोई भी स्किन टाइप अपने लिए इस्तेमाल कर सकता है। लेकिन अगर आपकी सेंसिटिव है, एक्ने प्रोन है, तो आपको नए विकल्प ढूंढने पड़ेंगे होहोबा ऑयल के। रेस्ट ऑयल आप बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं, नो वरीज। क्या बच्चे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं? मैं हमेशा कहती हूँ कि एसेंशियल ऑयल से बच्चों को दूर रखिए, या बच्चों को एसेंशियल ऑयल से जो भी होता है, तो इसीलिए आप एसेंशियल ऑयल को स्किप कर सकते हैं। आर्गन ऑयल ले लीजिए वहाँ पर, तब बच्चों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। Otherwise no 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 any side effects, not that कि मैं कोई मेंशन कर सकती हूँ, लेकिन अगर आप इनमें से इंडिविजुअली किसी चीज़ के लिए एलर्जिक हैं या यू आर नॉट कंफर्टेबल, तो ऑब्वियसली आपको परेशानी हो सकती है। इसीलिए पैच टेस्ट लीजिए और उसके बाद ट्राई कीजिए, to be sure, right. How to store it, देखिए एक भी इंग्रेडिएंट ऐसा नहीं है जिसको रेफ्रिजरेशन की रिक्वायरमेंट है, आप बाहर ही रख सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। लेकिन रेगुलर इस्तेमाल करते रहिए, क्योंकि जब वो जो बॉटल है वो खुलती रहती है, यूज़ होती रहती है, तो वो ठीक रहती है। अगर आप बंद करके किसी अंधेरी जगह पे रख देंगे तो ऑब्वियसली वो ऑक्सीडाइज हो सकता है और कोई ना कोई परेशानी हो सकती है। तो प्लीज़ थोड़ा अपनी नज़र में रखिए और यूज़ करते रहिए, बनाकर भूल मत जाइएगा। किस पॉइंट पर एप्लीकेशन किया जाए? देखिए, आप सबसे पहले अपने मुंह को धोते हैं, क्लीन करते हैं, अगर स्क्रब करना चाहते हैं तो स्क्रब करते हैं, उसके बाद टोन करते हैं अपने चेहरे को, कोई भी टोनर का इस्तेमाल करके।
इसके बाद आप इस सीरम का इस्तेमाल करेंगे और फिर मॉइस्चराइज करेंगे। मॉइस्चराइजेशन तो आपको पता ही है, मॉइस्चराइजेशन अब विंटर सीजन में इज़ अ मस्ट। तो उससे पहले सीरम का एप्लीकेशन किया जाएगा, उसको लॉक कर दिया जाएगा मॉइस्चर से और दिन भर एंजॉय किया जाएगा। सिंपल। तो हमेशा की तरह आशा करती हूँ कि मेरे परिवार को मेरी ये प्रस्तुति समझ में आई होगी, पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं आप सभी के कमेंट्स का हमेशा इंतजार करती हूँ, तो अभी भी कर रही हूँ। जल्दी से नीचे कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। आपने अगर इसको ट्राई किया है तो वापस आके ज़रूर बताइएगा कि आपके लिए एक्सपीरियंस और रिजल्ट्स कैसे रहे, ताकि परिवार के बाकी लोगों को कॉन्फिडेंस मिल सके। हम लोग बहुत खूबसूरती से आगे बढ़ रहे हैं। आपके प्यार और विश्वास के लिए दिल से शुक्रिया। टाइमली आया कीजिए और लाइक करना मत भूला कीजिए। मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical for your hair, skin and health. तब तक के लिए take really good care of yourself and be very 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 vigilant. Take care.